हेलो गाइज, तो यार क्या हाल चाल है और कैसे हो आप लोग। तो I hope कि आप लोग बढ़िया से ही होंगे। तो गाइज आ चुका हूँ फिर से एक न्यू वीडियो लेकर आपके सामने। तो गाइज आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप Realme का फ़ोन यूज़ करते हैं तो कैसे आप Realme का किसी भी एप्लीकेशन में पासवर्ड लगाकर अपने एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं। दोस्तों इससे फ़ायदा क्या होता है कि कभी-कभी दोस्तों हमारे दोस्तों जो फ्रेंड होते हैं उनकी रणनीति इतनी ख़राब होती है, उसकी आदत इतनी ख़राब होती है कि जब वो आपका फ़ोन लेगा ना दोस्तों तो वो व्हाट्सअप खोलेगा और देखेगा किससे चैटिंग कर रहा है, या फिर गैलरी खोलेगा देखेगा किसकी किसकी इसमें फ़ोटोज़ है, मतलब फैमिली वगैरह का भी फ़ोटोज़ में रहता है, तो बुरी आदत होती है। तो उसमें क्या होगा कि अपना जब एप्लीकेशन में लॉक लगा के रखोगे ना तो वो काफ़ी सेफ़ और सिक्योर रहता है, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप उसको इसमें एप्लीकेशन में लॉक लगा सकते हो। तो उसके लिए आपको सबसे पहले दोस्तों क्या करना जाना है मोबाइल के सेटिंग में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का सेटिंग ऑन कर लेना है। तो सेटिंग ऑन करने के लिए दोस्तों ऊपर से स्लाइड करना है और यहाँ पर देख सकते हैं कि सेटिंग का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो सेटिंग पे आपको क्लिक कर लेना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर स्लाइड करना है और ऊपर स्लाइड करने के बाद यहाँ पर आपको प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिल जाएगा। आप देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ पे प्राइवेसी पे, इस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर थोड़ा सा और ऊपर स्लाइड करिए और ऊपर स्लाइड करने के बाद यहाँ पर दोस्तों देखिए ऐप लॉक का एक ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो ऐप लॉक पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको बोलेगा अपना पासवर्ड सेट करने के लिए। तो यहाँ पर आप जो भी अपना न्यू पासवर्ड सेट करना चाहते हैं यहाँ पर सेट कर लीजिए, ठीक है। पासवर्ड इंटर करते ही दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशन है सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो अब दोस्तों इसमें से जिस भी एप्लीकेशन में आपको लॉक लगाना है, जैसे व्हाट्सएप हो गया, गैलरी हो गया और जो भी एप्लीकेशन है कुछ कुछ दोस्तों उसको अगर आप यहाँ पर लॉक लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल आसानी से लगा सकते हैं। तो मेरा मन है दोस्तों यहाँ पर फेसबुक पे लॉक लगाने का और दोस्तों यहाँ पर व्हाट्सएप पे भी मैं लॉक लगाना चाहता हूँ। तो आप यहाँ पे ढूंढ लीजिए ऊपर स्लाइड करके, ठीक है, कि कहाँ पे आपका फेसबुक है, कहाँ पे आपका व्हाट्सएप है, उस पर लॉक लगाना है। तो चलिए मैं यहाँ पे व्हाट्सएप पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए लिखा है इनेबल पासवर्ड का एक ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करके आपको इसको इनेबल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर टिक का निशान है, इस पर क्लिक करना है और इनेबल करना है। इनेबल जैसे ही करोगे दोस्तों ये आपका एप्लीकेशन में लॉक लग जाएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, बैक करना है और बैक करने के बाद देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे व्हाट्सएप के पास यहाँ पे लॉक का एक सिंबल है, ये आपका व्हाट्सएप में लॉक लग चुका है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर फेसबुक को लॉक करना चाहता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अब फेसबुक को ढूंढ लेता हूँ। फेसबुक ऊपर में था, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देखिए फेसबुक मेरा मिल चुका है, ठीक है। तो फेसबुक पे आपको क्लिक करना है अगर इसको लॉक करना है तो। तो इस पर आप जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे यहाँ पर फिर से इनेबल करने का ऑप्शन आएगा।
मतलब जितनी भी एप्लीकेशन को आप क्लिक करोगे यहाँ पर इनेबल करने का ऑप्शन आएगा, इनेबल पासवर्ड का। उसको जैसे ही आप इनेबल कर दोगे तो ये आपका इसमें भी लॉक लग जाएगा। और देख सकते हैं उसके सामने यहाँ पे लॉक का ऑप्शन आ चुका है। तो अब मैं चलता हूँ अपने व्हाट्सअप पे दोस्तों, ठीक है, और वहाँ पर आपको व्हाट्सअप ओपन करके दिखाता हूँ कि क्या उसमें लॉक लगा है या नहीं है। तो इस तरह से आप जैसे पबजी वगैरह है, ठीक है, इस तरह है, बहुत सारा ऑप्शन है जिसमें आप चाहोगे अगर लॉक लगाना तो लगा सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते हैं तो कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों ऐसी तरह जितनी भी एप्लीकेशन है सब में लॉक इसी तरह लगेगा, ठीक है। तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने जो अभी फेसबुक व्हाट्सअप में पासवर्ड लगाया दोस्तों, वो पासवर्ड लगता है कि नहीं लगता है। तो चलिए मैं अपना व्हाट्सअप ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पर जैसे ही व्हाट्सअप ओपन किया यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है, तो मैंने जो भी पासवर्ड यहाँ पर लगाया था इसको इंटर करना है, ठीक है। तो पासवर्ड इंटर करते ही दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो है व्हाट्सअप ओपन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जैसे कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपसे पासवर्ड पूछेगा, और जब भी आपसे पासवर्ड पूछेगा तो आप यहाँ पर पासवर्ड इंटर करते ही दोस्तों आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पर फेसबुक पे भी पासवर्ड लगाया था, तो फेसबुक पे जैसे ही क्लिक किया दोस्तों देखिए यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है, ठीक है। तो पासवर्ड जैसे ही आप इंटर करेंगे यहाँ पर आपका फेसबुक जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अभी ओपन नहीं करना चाहता हूँ उसको। तो दोस्तों इस तरह से आप Realme का किसी भी एप्लीकेशन में दोस्तों आसानी से पासवर्ड लगाकर एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं और सेफ और सिक्योर रख सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का छोटा सा वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, अब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।